नमस्कार दोस्तों, BITE WITH KAUR में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज मैंने बनाई है आलू और छोलिया। दोस्तों छोलिया जो है ये हरे चने को बोला जाता है और वैसे तो सूखा Hara chana तो पूरा साल मिलता है, लेकिन सर्दियों के दिनों में दोस्तों ये ताज़ा आता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो सर्दियों में कम से कम तीन चार बार तो इसको आप ज़रूर बना करके खाइए। बेसिकली दोस्तों इसको जो है आलू के साथ बनाया जाता है और ये थोड़ी ग्रेवी वाली सब्ज़ी होती है। तो मैं आपको दिखाती हूँ दोस्तों, ये मार्केट में इस तरह के ना निकले हुए, यानी कि छोलिया निकला हुआ, जैसे आप साइड पे देख सकते हैं पिक है, मैं आपको दिखा रही हूँ। पहले जो था छोलिया इस तरह से भी आता है, आप चाहें तो जब आपके पास बहुत लेज़र टाइम है तो आप इस तरह से भी ला करके इसको निकाल सकते हैं। तो ये जो पैकेट में मैं आपको दिखा रही हूँ ये निकला हुआ छोलिया है, ये दो सौ पचास ग्राम जो है मैंने लिया है। मार्केट में ईज़िली बीस पच्चीस रुपये का पैकेट मिल जाता है। तो जब तक हम तड़का लगाते हैं तब तक हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से धो लेते हैं और इसको तब तक पानी में हम लोग सोख कर देते हैं। अब तड़का लगाने के लिए क्या करना है, दो टेबलस्पून दोस्तों मैंने सरसों का तेल अच्छे से गर्म कर लिया। उसके अंदर अब मैं डाल दूँगी एक टी एस पी, एक चम्मच जीरा <clears throat> और साथ ही में दोस्तों मैं इसके अंदर डाल दूँगी एक बड़ा प्याज कटा हुआ। दोस्तों ये मैंने जो है कद्दूकस, जैसे आजकल चले हैं काफ़ी सारे अच्छे अच्छे ग्रेटर, तो वैसे वाला ही मैंने उससे इसको ग्रेट किया है। तीन चार मिनट जब आप इसको अच्छे से सौते कर लेते हैं प्याज को, फिर इसके अंदर हम डाल देंगे क्रश किया हुआ लहसुन और अदरक का पेस्ट। तो ये भी जो है एक पूरी चम्मच भर के जाएगा और अच्छे से प्याज के साथ इसको भून लीजिए, ताकि ये अच्छे से भूनना इनका बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, कच्चापन इनका सब्जी में नहीं लगना चाहिए। अब यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली आप आधा टीस्पून जो है हल्दी डाल दीजिए। हल्दी डाल के भी आप कम से कम एक मिनट के लिए इसको जो है अच्छे से चला लीजिए। इस टाइम गैस जो है लो टू मीडियम आंच पे है। और साथ ही में इसके अंदर मैं डाल दूँगी आधा टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च और आधा टीस्पून ये तीखी वाली लाल मिर्च। तो दोनों का बैलेंस हो जाएगा, कलर भी आ जाएगा और तीखा भी हो जाएगा। अब इन दोनों को भी दोस्तों साथ में कम से कम दो मिनट के लिए और जो है हम लोग सौते कर लेते हैं। अब दोस्तों इसके अंदर हम डालेंगे टमाटर। तो यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे और उनको भी मैंने जो है मैश कर लिया था, कद्दूकस कर लिया था। अच्छे से इनको मिलाइए और तब तक मिलाना है दोस्तों हमको इसको जब तक ऑयल जो है सेपरेट नहीं हो जाता। लेकिन उससे पहले हम इसके अंदर डाल देंगे नमक। यहाँ पे मैंने एक टीस्पून भर के जो है नमक डाला है, आप स्वाद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं।
अब क्या करना है, टमाटर को अच्छे से, मसाले को अच्छे से तब तक पकाइए जब तक बहुत बढ़िया तरीके से ऑयल जो है हमारा सेपरेट नहीं हो जाता। ये निशानी है कि ये जो तड़का है अच्छे से पक गया है। अब बिल्कुल सही टाइम है, छोले में से एक्स्ट्रा पानी मैंने निकाल दिया। अब ये छोले को हम डाल देंगे तड़के में। साथ ही में दोस्तों आलू, यहाँ पे मैंने साढ़े तीन सौ ग्राम जो है आलू लिए थे दोस्तों, और इनको मैंने डाइस कर लिया है। आप छोटे पीसेस भी कर सकते हैं, मैं इनके थोड़े बड़े पीसेस कर रही हूँ। अब मेन काम है दोस्तों, यहाँ पे आपको इसको अच्छे से ना भूनना है। कम से कम पाँच छः मिनट आप इसको अच्छे से सब्जी को जो है प्रेशर कुक करने से पहले भूनिए। दोस्तों मैं प्रेशर कुक कुकर में ही इसको बनाऊंगी, लेकिन कढ़ाई में मैं इसलिए आपको दिखा रही हूँ ताकि अच्छे से जो है वीडियो दिख जाए कि क्या बन रहा है। कुकर में दोस्तों कई बार जो है अच्छे से पता नहीं लगता कि क्या डाला है क्या नहीं। तो अभी आप देख सकते हैं धीरे धीरे जो है ऑयल सेपरेट होना शुरू हो गया है। दोस्तों बहुत ही हेल्दी सब्जी है ये छोलिया। जो भी चीज़ें सर्दियों में हैं हमारे पास अवेलेबल, तो क्यों ना खाई जाएं। तो ये ऑयल जो है अच्छे से आप देख सकते हैं बहुत बढ़िया तरीके से बीच में से भी जो है ऑयल अच्छे से सेपरेट होना शुरू हो गया है। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, अब हम इसके अंदर डालेंगे यहीं पे पानी। तो धीरे धीरे करके मैंने जो है इसके अंदर आधा लीटर पानी डाल दिया है। तो आप पहले थोड़ा पानी डालिए, फिर थोड़ा स्टर कीजिए, एकदम से पानी मत डालिएगा, कई बार पानी ज़्यादा डल जाता है। तो आपने धीरे धीरे करके इस तरह से मैंने जो यहाँ पे है आधा लीटर पानी डाल दिया है। दोस्तों पानी डालने के बाद आपने ये देखना है कि हमारी जो ग्रेवी है, जो ये अभी हम तरी बना रहे हैं, पानी के ऊपर बिल्कुल ऑयल आ चुका है। तो इसका मतलब है कि जब सब्जी बनेगी तो ऑयल उसके ऊपर बिल्कुल होगा। It means जो है हमारी सब्जी बहुत बढ़िया बनेगी। अब यहाँ पे मैं इसको कर देती हूँ कुकर में ट्रांसफ़र। आप इसको तीन विसिल, दो से तीन विसिल जो है, डिपेंड करता है दोस्तों कुकर के ऊपर भी, दो से तीन विसिल आप लगवा लीजिए। और सब्जी जो है हमारी बहुत अच्छे तरीके से बन जाती है दो तीन विसल में ही। अब दोस्तों ये दो तीन विसल के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ सब्जी किस तरह की दिख रही है। देखिए दोस्तों, ये एक चीज़ है कि हाँ हमारी सब्जी बहुत बढ़िया बनी है जब ऑयल ऊपर आ जाए, यानी कि तड़का बहुत अच्छे से बना है, सब्जी बहुत अच्छे से बनी है। दोस्तों अब क्या करना है, <clears throat> आप चाहते हैं तो सब्जी को एज it is रख लीजिए, लेकिन अगर आपको ग्रेवी थोड़ी और थिक चाहिए तो आप जो है थोड़े से आलू मैश कर लीजिए इसमें। तो यहाँ पे मैं कुछ एक आलू मैश कर रही हूँ। दोस्तों वैसे भी ये सब्जी जो है आलू की है, तो थोड़ी देर के बाद सब्जी अपने आप ऑटोमेटिकली काफ़ी थिक हो भी जाती है। तो यहाँ पे मैं थोड़े से आलू और कर रही हूँ क्योंकि आलू काफ़ी खड़े खड़े हैं कुछ कुछ, तो इससे ग्रेवी में भी बड़ा टेस्ट आ जाता है। तो यहाँ पे अब मैं डाल देती हूँ धनिया।
तो यहाँ पे मैंने धनिया डाल दिया है और धनिया डाल के इसको एक बार कीजिए स्टर। तो अब ये सब्ज़ी जो है हमारी सर्व करने के लिए रेडी है। अब इसको बोल में डालिए। आप इसको राइस के साथ खा सकते हैं, पूरी के साथ खा सकते हैं, परांठा, चपाती, जो आपका मन करे आप उसके साथ खाइए। देखिए दोस्तों, आप देख खुद देख सकते हैं कि इसकी जो ग्रेवी है कितनी बढ़िया थिक है। तो ये हो गई हमारी सब्जी बनके तैयार। दोस्तों सर्दियों में छोलिया ज़रूर खाइए। मार्केट में जाते हैं बहुत सारी सब्जियां तो यही सोच के नहीं हम लोग बनाते कि हमें तो बनानी नहीं आती। तो आजकल तो सबको सब कुछ आता ही है, तो काफ़ी कुछ जो है आजकल इंटरनेट पे अवेलेबल है। तो प्लीज़ बनाइए, खाइए और मुझे बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल BITE WITH KAUR को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मैंने बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस जो हैं अपने चैनल पे डाल रखी हैं, प्लीज़ उसे ज़रूर देखिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।